हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ बहुती खुबसुरत पैटन सेयर करने जा रही हूँ इस पैटन को आप अल प्रोजक्ट में अपलाई कर सकते हैं बनके देखे बहुती खुबसुरत हमारा ये पैटन आ जाता है और फ्रंटी साइड से हमारा ये पैटन बनना इस्टार् आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए न्यू वीडियो इसकी नोट्पिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को एक फंदा सीधा भूना धागा अपनी साइड करेंगे आठ फंदे उल्टे दो तीन चार पांच छे और शाथ ओर आठ फंदे हमने उल्टे भून लेने हैं यह देखे फिर धागा पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा तो यह दस पंदों में हमारा पैटन आ गया यही प्रोसिस हमारा आगे रिपीट होगा एक फंदा सीधा और देखे फिर आठ फंदे उल्टे बुनेंगे आठ फंदे उल्टे धागा पीछे कर लेंगे एक फंदा सीधा और लास्ट का फंदा भी हमने सीधा भुन लेने हमारे प्रोजक्ट में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसिस रिपीट करते जाना है और फ्रेंट साइट से अपनी फास्ट रोव कंप्लेट कर लेनी है अब देखें wrong side से second row पहला फंदा उतारेंगे और wrong side से second row को हमने उल्टा बुनते हुए complete कर लेना है अब देखें wrong side से हमारी pattern की second row complete हो गई अब देखें front side से pattern की third row third row में देखें पहला फंदा हम बुनके उतारेंगे अब देखें next हमने दो फंदों को twist कर लेना है तो देखें back side की तरफ से हम second number का फंदा बुन लेंगे पहले first वाले फंदे को ऐसे slip करेंगे left needle में उठाएंगे और इस फंदे को हम सीधा बुन लेंगे यह देखें यह दो फंदों को हमने twist कर दिया आप देखें धागा अपनी side 6 फंदे उल्टे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 फंदे उल्टे धागा पीछे करेंगे next हमने 2 फंदों को twist कर लेंगे तो देखें ऐसे सीधी side से right needle को डालेंगे दोनों फंदों में ऐसे उता लेंगे अब इन दोनों फंदों को हम पलटा के ऐसे left needle में shift करेंगे और दोनों फंदों को एक एक करके सीधा बुन लेंगे ये देखें ये देखें ये दस फंदों में हमारा pattern आ गया same process आगे repeat होगा तो देखें back side की तरब से देखें second फंदा हम पहले बुनेंगे फिर first फंदे को सिरीप करेंगे और left needle में उठा लेंगे फिर इस फंदे को सीधा बुन लेंगे ये देखें धागा अपनी side 6 फंदे उल्टे एक, दो, तीन, चार, पांच, और छे 6 फंदे उल्टे बुन लेने हैं फिर धागा पीछे कर लेंगे और देखें, next हमने दो फंदों को twist करना है, तो सीधी side से दोनों फंदों में ऐसे slide डालेंगे right needle, फिर इन फंदों को ऐसे पलटा के left needle में shift करेंगे और एक, एक करके सीधा बुन लेंगे last का फंदा सीधा तो देखें, ये front side से हमारी pattern की third row complete हो गई अब देखें, wrong side से fourth row, अब fourth row में देखें, पहला फंदा उता लेंगे, और wrong side से fourth row को हमने उल्टा बुनते हुए complete कर लेना है अब देखें, फ्रंट side से fifth row, अब fifth row में देखें पहला फंदा उतार लेंगे next फंदा हमने सीधा बुन लेने अब देखें, next हम दो फंदा को twist करेंगे, तो देखें, second फंदा हम पहले बुनेंगे first फंदा हम बाद में बुनेंगे इस तरीके से धागा अपनी side 4 फंदे उल्टे धागा पीछे कर लेंगे next हमने दो फंदों को twist करना है, तो देखें सीधी side से एंसे slide डालेंगे दोनों फंदों को right needle में उतार लेंगे फिर इनको एंसे पलटा के left needle में shift कर लेंगे अब दोनों फंदों को हमें एक एक करके सीधा बुन लेना है अब देखें next दो फंदे सीधे आ जाएंगे दो फंदे सीधे अब next देखें दो फंदों को हमने twist करना है तो back side की तरब से देखें second number का फंदा पहले बुनेंगे फिर left needle में first number का फंदा उठाएंगे और इसको सीधा बुन लेंगे अब देखें धागा अपनी side 4 फंदे उल्टे 1, 2, 3, 4 4 फंदे उल्टे धागा पीछे कर लेंगे अब देखें सीधी side से देखें ऐसे slide डालेंगे दोनों फंदों को right needle में उतारेंगे फिर दोनों फंदों को हमने left needle में shift करना है फिर एक एक करके इन दो फंदों को सीधा बुन लेने फिर last के दो फंदे सीधे ये देखें ए front side से हमारी fifth row complete हो गई आप देखें wrong side से 6 row अब 6 row में देखें पहला फंदा उतारेंगे और wrong side से हमने 6 row को उल्टा बुनते हुए complete कर लेना है ये देखें wrong side से हमारी 6 row complete हो गई आप देखें front side से 7 row आप 7 row में देखें पहला फंदा बुन के उतार लेंगे next हमने 2 फंदे सीधे बुन लेने है 2 फंदे सीधे बुने आप देखें next दोनों फंदों को ट्विस्ट कर लेंगे तो back side की तरफ से हमने second number का फंदा पहले बुनना है फिर हम first number का फंदा बुन लेंगे धागा अपनी side 2 फंदे उल्टे एक, दो धागा पीछे next हम 2 फंदों को ट्विस्ट करेंगे दोनों फंदों को ऐसे right needle में उतारेंगे और ऐसे पल्टा के left needle में shift करेंगे फिर दोनों फंदों को हमें एक, एक करके सीधा बुन लेना है अब next देखे एक, दो तीन, चार चार फंदे सीधे बुनेंगे अब देखे next हम दो फंदों को ट्विस्ट कर लेंगे तो back side की तरब से second फंदा पहले बुनेंगे first फंदा left needle में उठाएंगे और इसको भी सीधा बुन लेंगे धागा अपनी side दो फंदे उल्टे फिर देखे दो नो फंदों को हम ऐसे right needle में उतारेंगे फिर ऐसे पल्टा के इनको left needle में shift करेंगे और एक एक करके सीधा बुन लेंगे next हम देखे एक दो फंदे सीधे last का फंदा भी सीधा तो देखे फ्रंट साइड से हमारी seven throw complete हो गई आप देखे रोंग साइड से eight throw eight throw में देखे पहला फंदा उतारेंगे और रोंग साइड से हमने eight throw को उल्टा बुनते हुए complete कर लेना है same process को repeat करते हुए यह देखे यह रोंग साइड से हमारी eight throw complete हो गई आप देखे फ्रंट साइड से nine throw अब nine throw में देखे पहला फंदा बुनके उतारेंगे next देखे एक दो तीन तीन फंदे हमने सीधे बुने आप देखे next दो फंदा को twist करेंगे तो second number का फंदा पहले बुनेंगे back side के तरप से फिर देखे पहला फंदा sleep करेंगे और left needle में उठाएंगे फिर इस फंदे को सीधा बुनेंगे अब देखे next हमने दो फंदे twist करने हैं तो सीधी side से slide डालेंगे right needle और देखे ऐसे पलटा के इन दो फंदों को left needle में shift करेंगे और एक एक करके सीधा बुन लेंगे यह देखे फिर देखे next एक दो तीन चार पांच और छे छे फंदे हमने सीधे बुने अब next देखे दो फंदे twist करेंगे back side की तरप से second फंदा बुनेंगे पहले फिर first फंदा बुन लेंगे फिर देखे दोनों फंदों को हमें ऐसे right needle में उतारेंगे और फिर ऐसे पलटा के left needle में shift करेंगे दोनों फंदों को एक एक करके सीधा बुन लेंगे फिर देखे next एक दो तीन, तीन फंदे सीधे, लास्ट का फंदा भी सीधे, यह देखे, फ्रंट साइट से हमारी 9 त्रो कम्प्लेट हो गई, आप देखे, रोंग साइट से 10 त्रो, अब 10 त्रो में देखे, फहला फंदा उता लेंगे, और रोंग साइट से हमने 10 त्रो को उल्टा बुनते हुए कम प्रोसिस को रिपीट करते हुए देखे रॉंग साइड से हमारी टैन्थ रोग कमप्लेट हो गई आप देखे फ्रन्ट साइड से इलेवन तरो अब इलेवन तरो में हमारा पैटरन रिपीट होगा इलेवन तरो को हमने फर्स्ट रो की तरो बुनते हुए कमप्लेट करना है तो देखे पहला फंदा बुन के उतार लेंगे नेश्ट फंदा सीधा बुनेंगे धागा अपनी साइड करेंगे आठ फंदे उल्टे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ आठ फंदे उल्टे धागा पीछे कर लेंगे और देखे नेश्ट एक, दो, दो फंदे सीधे आठ फंदे उल्टे आठ फंदे उल्टे धागा पीछे एक फंदा सीधा लाष्ट का फंदा भी सीधा तो देखे ये फ्रंड साइड से हमारी 11th row कमफलेट हो गई 11th row में हमारा पैटन रिपीट हो रहा था 11th row को हमने 1st row की तरह बुनते हुए कमफलेट किया अब रॉंग साइड से देखे जो हमारी 12th row आएगी उसको हम 2nd row की तरह बुनते हुए कमफलेट करेंगे इस तरह हम अपने पैटन को रिपीट करते जाएंगे दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो किरपया लाइक करें, सियर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नहीं हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना न भूलें थेंक्यू